हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Land Knowledge में। भूमि सीमांकन एक महत्वपूर्ण प्रक्रिया है। इसके अंतर्गत राजस्व विभाग द्वारा एक लेखा जोखा तथा नक्शा तैयार किया जाता है। यह नक्शा पटवारी के माध्यम से तैयार किया जाता है, जिसमें किसी व्यक्ति के अधिकार में आने वाली जमीन को उस नक्शे में दिखाया जाता है। भूमि सीमांकन के 2023 के नियम इस प्रकार हैं कि जमीन का सीमांकन करने से पहले उससे संबंधित नक्शे को तहसीलदार के सामने प्रस्तुत करना पड़ता है। उसके बाद पटवारी के माध्यम से जमीन को सुनिश्चित करने का आदेश दिया जाता है। यदि कोई अनुसूचित अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति के पास 10 एकड़ या इससे कम कृषि योग्य भूमि है तो उन्हें भूमि का सीमांकन करने के लिए किसी भी प्रकार की शुल्क की आवश्यकता नहीं होगी। आवेदक को नजदीकी तहसील कार्यालय में जाकर जमीन सीमांकन का आवेदन फॉर्म भरना होगा। इसके बाद उन्हें तारीख भी दी जाएगी। इस तारीख के अनुसार ही पटवारी जमीन का सीमांकन करने के लिए आएगा। इसके बाद सभी दस्तावेजों को सत्यापित करके तहसील कार्यालय में जमा किया जाएगा। सीमांकन के लिए आवेदक के पास जमीन से संबंधित नक्शा, खसरा तथा अधिकार ऋण पुस्तिका की आवश्यकता होगी। भू राजस्व संहिता के नियमों के अनुसार सीमांकन के समय सीमा को चिन्हित करने के लिए एक प्रारूप तैयार किया जाता है। उसी के अनुसार स्वामित्व रखने वाले व्यक्ति को बुलाया जाता है। यदि आवेदक अपने स्वयं के श्रम एवं खर्च पर सीमा चिन्हित करना चाहता है तो उन्हें केवल एक नियत फीस का भुगतान ही करना होगा। धारा एक सौ उनतीस की उप धारा दो के अधीन सीमांकन रिपोर्ट तहसीलदार को प्रारूप के अनुसार दी जाती है। धारा एक सौ उनतीस की उप धारा सात के अधीन सीमांकन रिपोर्ट उपखंड अधिकारी को प्रारूप तीन के अनुसार दी जाती है। भू अभिलेख समय समय पर धारा एक सौ उनतीस की उपधारा नौ के अधीन सीमांकन करने तथा सीमा चिन्हों को निर्मित करने के लिए एक तकनीकी आदेश जारी किया जाता है। यदि कोई व्यक्ति विधिपूर्वक सर्वेक्षण में भाग नहीं लेता तो उसे भू राजस्व संहिता की धारा 130 के अधीन अधीनस्थ हटा दिया जाता है। और जमीन सीमांकन के लिए आवश्यक दस्तावेज हैं आधार कार्ड, मोबाइल नंबर, मूल निवास प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, पासपोर्ट साइज फोटो, भू अधिकार ऋण पुस्तिका, नक्शा की फोटो, खसरा खतौनी की फोटोकॉपी। भारत का कोई भी नागरिक सीमांकन करवा सकता है। आवेदक के पास मूल निवास प्रमाण पत्र होना अनिवार्य है। आवेदक के पास खसरा नक्शा होना अनिवार्य है। यदि कोई व्यक्ति के पास सरकारी जमीन है तो उसके पास पट्टा होना अनिवार्य है।